अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ने जा रहे हैं Design Attribute और हम उसमें देखेंगे कि बर्थ से लेके दो साल तक के बच्चे के लिए जब हम किताबों की सिलेक्शन करते हैं तो Design Attribute का एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है पेपर की क्वालिटी और बुक की बाइंडिंग। वो कैसी होनी चाहिए, जिससी होनी चाहिए ताकि बच्चे उस किताब को बार बार इस्तेमाल कर सकें और उस किताब को अपने बेहतरीन टॉय के तौर पे अपने साथ अटैच कर सकें, रख सकें और बार बार खेल सकें। सो, हम ये देखेंगे कि वो कौन सी क्वालिटीज़ होती हैं Book Binding के अंदर और Paper Quality के अंदर जो कि बर्थ से लेके दो साल तक के बच्चों के लिए बेहतरीन और अप्रोप्रिएट हो सकती हैं। सबसे पहले हम आ जाते हैं Paper Quality के ऊपर। तो जैसे कि आप देख ही रहे हैं कि स्लाइड पे लिखा है कि बच्चे जो हैं बुनियादी तौर पे इतनी छोटी उम्र में वो जानना चाहते हैं, वो रिकग्निशन करना चाहते हैं या वो लर्न करना सीखते हैं किस तरीके से वो बार बार अपनी किताब को छूते हैं और किस तरह छूते हैं, वो अपनी सेंसेस के थ्रू सीखते हैं। आ, उसके अंदर किताब को ना सिर्फ वो टच करते हैं बल्कि किताब को वो अपने मुंह के अंदर लेके सक भी करते हैं। आपको पता ही होगा कि बर्थ से लेके दो साल तक के बच्चे कितने छोटे हैं और जो चीज़ उनके हाथ में आती है उस चीज़ को समझने के लिए कि जानने के लिए ये क्या चीज़ है, वो चीज़ को सीधे उठा के अपने मुंह में डाल लेते हैं। बार बार उसको रब करके देखते हैं कि ये क्या चीज़ है, उसे हिट करके देखते हैं, उसमें से साउंड आता है, वो सुन के सोचते हैं कि ये क्या चीज़ है, इसमें से कैसी आवाज़ें आ रही हैं। सो वो एक्साइटेड होते हैं आ, किताब के लिए और उसको अपनी सेंसेस से समझने की कोशिश करते हैं। अब उनकी एज को देखते हुए और उसकी Age Attribute को देखते हुए हमें ऐसी किताब सेलेक्ट करनी है जो कि इतनी जल्दी फट ना जाए और ऐसी किताब सेलेक्ट करनी है जो कि इतना पतला कागज़ क्वालिटी ना रखती हो कि जब बच्चे उसे सक करें तो बच्चे उसे खा जाएं। तो हमारे पास कैसी Paper Quality होनी चाहिए? हमारे पास कभी भी हम वो किताब सेलेक्ट नहीं करते इतने छोटे बच्चे के लिए जिसकी पेपर की क्वालिटी कम हो या लो क्वालिटी पेपर हो, या पेपर इतना ग्लॉसी हो कि जब बच्चा उसे देखे और उस पर रोशनी पड़े तो उसकी ग्लेयर से बच्चे की आंखों में चमक जाए और बच्चे को उसके इमेजेस क्लियरली नज़र ना आ रहे हों। आ, उसकी रिफ्लेक्शन जो है वो नॉर्मल होनी चाहिए ताकि उस किताब के अंदर जो कलर्स हैं, जो विजुअल्स इस्तेमाल किए गए हैं, वो उसकी ब्यूटी को एंजॉय कर सके, सेंस कर सके, देख सके, बार बार छू सके, बार बार उसे अपने साथ लगाने की कोशिश करें। और आपको तो पता ही है, जो चीज़ बच्चों को अच्छी लगती है सीधे वो अपने मुंह में डालते हैं, वो उसको टेस्ट करना चाहते हैं कि शायद हमें पता चल जाए कि ये कैसी टेस्ट होती है। तो ये तमाम चीज़ें किताबों में Paper Quality के साथ रिलेट होती हैं और क्वालिटी ऑफ पेपर जो है वो इन चीज़ों को फोकस करती है। दूसरी चीज़ ये कि किताब के जो कागज़ है, बुनियादी तौर पे बार बार मैं आपको बता रही हूँ कि इतने छोटे बच्चों को जो हम किताब देते हैं वो अमूमन बोर्ड बुक्स होती हैं, उसमें हम आम कागज़ इस्तेमाल नहीं करते। जो बोर्ड होता है वो आराम से नहीं फटता। Paper Quality के अंदर और जो इम्पोर्टेंट चीज़ आती है वो आती है कि डायमेंशन ऑफ द बुक क्या है, आपकी काइंड्स ऑफ करेक्टर्स क्या हैं, कौन सा आप कागज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके अंदर कलर्स कैसे हैं, कितने ब्राइट हैं, और ऑडिटरी जो है क्या उसमें से कोई साउंड आता है, क्या म्यूज़िक बुक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट करेक्टर है जो बुक्स की तरफ बच्चों को अट्रैक्ट करती है। और बाथ बुक्स जो कि बड़ी कॉमन बुक्स हैं आपके पास आजकल, हम बच्चों को बाथ में बिठाते हैं, बुक्स देते हैं, वो बुक्स ऐसी होती हैं जिसके अंदर पानी नहीं जाता, उनकी जो Paper Quality है वो एक्सीलेंट होती है, उसके अंदर साउंड और म्यूज़िक भी मौजूद होता है जो बच्चों को अट्रैक्ट करता है। अगली चीज़ हमारे पास आ जाती है कि बुक की बाइंडिंग कैसी होनी चाहिए। डेफिनेटली बुक की बाइंडिंग इतने छोटे बच्चों के लिए उसमें तार का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, ग्लू आ, बुरी क्वालिटी की इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए या ऐसी नहीं होनी चाहिए कि वो जब पानी में जाए या बच्चा उसे मुंह में ले या गीली हो जाए तो वो बच्चा उस ग्लू को सक कर ले और उससे उसकी हेल्थ को इश्यूज़ हो जाएं। तार से बच्चे की फिंगर्स भी ज़ख्मी हो सकती हैं, उसके होंठ भी ज़ख्मी हो सकते हैं। तो जब हम कोई भी किताब बच्चों के लिए सिलेक्ट करते हैं तो उसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि उसके अंदर ग्लू और वायर ना हो, खाली उसको प्रॉपरली बाइंडेड हो, आ, उसकी ऐसी बाइंडिंग हो जो बच्चे को फिज़िकली नुकसान ना पहुंचाए, ताकि बच्चा उससे एक अच्छा रिलेशनशिप बिल्डअप कर सके और बार बार खेल सके। सो नेक्स्ट स्लाइड तक के लिए best of luck and thank you so much.